ऐसे आज ने बहुत ही इंपॉट्टन टॉपिक्ट डिसकस करने जा रहे हुँ है जो हर एक स्टुडेंट का सवाल है हर एक इना जो चूटता है तो कैसा लगता है यह वैसा समय है कि हर लोग नौकरी के लिए अपने करीर को बनाने के लिए जी जान लगा देते हैं वो चाहे एक student हो या married woman हो या बच्चे की मा हो लोग पढ़ने के बारे में सुचते हैं और सपना देखते हैं कि हम लोग एक दिन कुछ ऐसा करेंगे अपने life में जिससे हमारे मता-पिता को हम हमारे पती को यह हमें खुद पे गर्व होगा यह हमारे बच्ची को हम पे गर्व होगा पर यह सोच कर हम लोग अपनी महनत करें लगते हैं ज्यादा चैलेंजिस उन लोगों के लिए आते हैं जिनके पास कोई support नहीं होता है और खुद खुद से लड़कर लोगों से कर और अपने सपने को पूरा करना चाहते हैं पूरी महनत के साथ लेकिन कुछ समय ऐसा आता है एक समय ऐसा आता है कि जब पदर चलता है पेपर लिख हो गया वहां पैसे देके लोग भूस खिला कर इजाम कैंसल करवा दिया गया या उन लोगों का नौकरी हो गया और जो ल हुसकर अवाज बना चाहती हुँ जो स साद्य के बाद पढ़ती है इवें बच्चे होने के बाद भी पढ़ने का हौसा रखती है लेकिन जब यूँश में पदर अपने बच्छेती है अपने आप को आगे करती है मतलब लड़कर इन आए पती को पती बी सपोर्ड नहीं कर रहे हैं, परिभारवाले भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो फुद के बल पे कोई की सपोर्ट करेगा तो मैं करूँ भी खुद से और वो करकर मेहनत करती है, लोगों के ताने सहती है, और पता चलता है कि पेपर लिख हो जाता है, या कुछ लोगों का नौकरी हो जाता है, तो इसमें हम लोगों का अपना काबिलेक पर सकाता है, लोग और ताना मारते हैं कि देखो तुम क्या करने थी और क्या हुआ, तो बस यही कहना चाहूंगी कि जो भ्रष्टाचारी चल रहा है, भ्रष्टाचार चल रहा है हमारे देश में, उसको कम करना चाहिए, सरकार को यह सोचना चाहिए, कि जन संख्या जाता है और नौकरी कम है, तो इस नौकरी को वो लोग ही ले, जो इसके लिए हार्डवक करते हैं, ज चाहते हूं कि कम से कम आप ये सोचें कि अगर कोई इंसान कोई छात्र में मेहनत कर रहा है और अपने सपने को पूरा करना चाहता है तो कहां गलत है अगर गलत है तो इस पढ़ाय को हटा दीजिए आप को नौकरी ही ना दीजिए को नौकरी का फॉर्म ही मत निकालिए क्योंक इतने सारे निपल चुती हैं बेटी बढ़ाओ बेटी बचाओ बेटी बचाओ बेटी को ऐसे करो बेटी को यह समान दो तो क्यों समान देना क्यों जब बेटी खुद समान पहना चाहती है तो समान पोचला आता है और में इक बेटी के लिए नहीं करें हर बेटे के लिए पर होना उससे कई ज्यादा बीटे को भी इंपरेंट है अपने फिछ वो ऊणोटाया को समधाना तो अपने वो बताक बाता किपाता देता है लेकिन आपकार बता देना चाहिए कि आप मत पड़ो आप यही सब करो तो आप यहां पढ़ाय होने से कुछ नहीं हो रहा है, आपके पास नौक्य नहीं है, आप प्लीज बता दें, ताकि हम लोग अपना टाइम वेश्ट ना करें, हम लोग जो इतना महनत कर रहे हैं, हम लोग अपना महनत ना करें, तो चलिए, आज मुझे यही बूलना था, तो म मैं तो यही आपको काहूंगी लाष्ट में, कि कुछ भी हो जाए, अपना महनत को नहीं छोड़ना है, महनत को आपको करना है, यो कि देखी होता क्या है, कि जूट करने करिस्तेदार होते हैं, लिए सच अक्यला होता है, ठीकि यह बात हमेसा आपको याद रखना है, जब आ होगा जाएंगे, लेकि जब आप सच भोलने निकलोगे, तो कोई आपका सपोर्ट नहीं करेगा, इस बात को हमेसा गाट बंग देजे, और आप महनत कीजे, आप boys हैं, girls हैं, no matter, आप अगर आप साधी के बाद ही पढ़ रहे हैं, बच्छे के बाद ही पढ़ रहे हैं, no matter, ठीक है, किसी रिस्चेशन में आपको, आपको महनत करना है, महनत आपकर रहे हैं, एक समय आएगा कि यह सब भष्ट अचार खतम हो जाएगा, और खतम कैसे होगा, हम जैसे लोग महनत करके जब आगे निकलेंगे, तो हम ही लोग कानूं को अच्छे कर सकते हैं, और आने वा किसी अधनर करना है, बीना इसे पाको भषए हुए, ठीक है, चलिए, आपको के रहे हैं, ठीक है,